Hello friends, आप सबका स्वागत है अपने इस पॉजिटिव परिवार में। कैसे हो आप सब? आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ignou की marksheet जल्दी पाने के लिए किससे कांटेक्ट करना चाहिए, ईमेल में एग्जैक्टली क्या लिखना चाहिए जिससे आपको marksheet जल्दी प्राप्त हो सके। पूरी प्रोसेस जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देखिए। फ्रेंड, जैसे ही आपका ग्रेड कार्ड अपडेट होता है, यानी आपके ग्रेड कार्ड में कंप्लीटेड ऐसा शो होता है, उसी दिन आपको चार ईमेल करने हैं। ईमेल किसको करने हैं और क्या करना है अभी मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा। अगर आपका master course है तो आपको M D result at the rate IGNOU dot A C dot in को ईमेल करना पड़ेगा। अगर आपका bachelor course है B A B S C B com को छोड़ के, तो आपको B D result at the rate IGNOU dot A C dot in को मेल करना पड़ेगा। अगर आपका bachelor course है B A B S C B com के लिए तो आपको B D P result at the rate IGNOU dot A C dot in को मेल करना पड़ेगा। अगर आपका Diploma course है तो D P result at the rate IGNOU dot A C dot in इनको मेल करना पड़ेगा। अगर आपका certificate course है तो C P result at the rate IGNOU dot A C dot in इनको मेल करना पड़ेगा। फ्रेंड, अभी मैं आपको तीन इम्पॉर्टेंट मेल बताने वाला हूँ। ये सभी कोर्स के लिए सेम है। पहले तो आपको Student Evaluation Division को मेल करना पड़ेगा, उसके बाद रजिस्ट्रार को मेल करना पड़ेगा, उसके बाद आपका जो भी रीजनल सेंटर है उनको एक मेल करना पड़ेगा। इनको आपको सभी को आपको एक एक मेल करना है, यानी आपको टोटल चार मेल करने हैं। फर्स्ट मेल तो आपको अपने कोर्स के अकॉर्डिंग होगा और बाकी के तीन ईमेल सब कोर्स के लिए सेम होता है। फ्रेंड, अभी प्रैक्टिकली देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या मेल करना है। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद आपने कौन सा कोर्स कंप्लीट किया, कितने तारीख को कंप्लीट हुआ और आपको marksheet जल्दी क्यों चाहिए, वो रीज़न आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। आप जब भी ignou को मेल करते हो तो अपना नाम और एनरोलमेंट नंबर हमेशा मेंशन करना। आपको ऐसा ईमेल सेंड करना है। वीडियो पॉज करके एक बार आप पढ़ लो, यानी आपको आइडिया आ जाएगा कि आपको कैसा मेल सेंड करना है। आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। अगर आप चाहो तो अपने ग्रेड कार्ड का स्क्रीनशॉट भी अटैच कर सकते हो। सो फ्रेंड, इतना ही था आज के वीडियो में। वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करिए। ऐसे ही ignou से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। And thanks for watching.